हेलो दोस्तों, पुनः एक बार आप सबों का स्वागत है मेरे YouTube चैनल study26 पे। और हम लोग इतिहासकार की जो कड़ी देख रहे थे कि जो हम लोग देख रहे थे कि कौन-कौन से इतिहासकार हुए जिन्होंने भारतीय इतिहास को लिखा है और उनके द्वारा जो लिखा गया है उसमें कुछ जो बातें हमसे पूछी जाती है, जब आप इसको देखिएगा तो ये यूजीसी नेट के लिए इससे संबंधित पूछे जाते सवाल कि आखिर कौन सी पुस्तकें किनके द्वारा लिखी गई, इन तमाम चीज़ों को इसमें देखेंगे। और इसी कड़ी में आज हम लोग r. c. mazumdar को देखेंगे। r. c. mazumdar, तो ये भी हमारे भारत के इतिहास लेखन में इनका भी एक महत्वपूर्ण स्थान है। तो इसी चीज़ को आज हम लोग देखेंगे कि आखिर इन्होंने जो इतिहास को लिखा है तो उन्होंने किस तरीके से लिखा और भारतीय इतिहास को इन्होंने किस तरीके से प्रभावित किया है। तो इन तमाम चीज़ों को आज देखते हुए इनके बारे में चर्चा कर, करेंगे हम लोग। और इसमें हम लोग सबसे पहले इसको जो पढ़ने का तरीका होगा वो ये होगा कि पहला हम लोग इसमें एक पॉइंट रहेगा ये कि इनका परिचय एक रहेगा, सामान्य परिचय, कि इनका जन्म वगैरह इससे रिलेटेड सारी बातें इसमें होंगी। दूसरे में इनकी पुस्तकें, और तीसरी ये काफ़ी इम्पोर्टेंट रहेगा आपके लिए, इस सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट यही रहेगा पुस्तक। और एक इतिहासकार के रूप में इनको देखना है कि एक इतिहासकार के रूप में ये कैसे इतिहासकार थे, मतलब इनका विचार कैसा था। और फिर हम लोग कोई एक कंक्लूजन यानी निष्कर्ष पर हम लोग पहुंचेंगे, उसको देख लेंगे। तो इन तमाम चीज़ों को, उन बिंदुओं को देखेंगे कि आखिर इनके द्वारा जो भी कार्य किए गए और इनके द्वारा जो भी पुस्तकें लिखी गई उनमें इनका क्या योगदान रहा और किस तरीके का रहा। तो चलिए आज हम लोग देखते हैं उसे कि आखिर इनका जो पहली कि इनका जन्म कहाँ हुआ और इनका आरंभिक कैसा जीवन रहा है उसको हम लोग देख लें। भारतीय इतिहास लेखन में ramesh_chandra_mazumdar, r. c. mazumdar का पूरा नाम है ramesh_chandra_mazumdar, ये याद रखिएगा, ramesh_chandra_mazumdar इनका पूरा नाम है। तो इसे याद रखेंगे आप कि r. c. mazumdar या ramesh_chandra_mazumdar हो तो कोई दिक्कत नहीं है, दोनों ही एक ही व्यक्ति का नाम है। इनका एक महत्वपूर्ण स्थान रहा है भारतीय इतिहास लेखन में, यानी ये आधुनिक इतिहास लेखक हैं जिन्होंने इतिहास को लिखने का कार्य किया। हमने आपको बताया है कि प्राच्यवादी, राष्ट्रवादी, ये साम्राज्यवादी इतिहास लेखन, ये तमाम लेखन हुई जब भारत में, तो जब साम्राज्यवादियों ने भारतीय इतिहास को लिखा उसके बाद भारतीयों के द्वारा इतिहास को लिखना आरंभ किया गया। तो इसी कड़ी में एक इतिहासकार हैं ये r. c. mazumdar. Bharat के प्राचीन और मध्यकालीन तथा आधुनिक इतिहास को इन्होंने लिखने का कार्य किया है। दक्षिण पूर्वी एशिया एवं सुदूर पूर्व में प्राचीन भारतीय संस्कृति के प्रचार प्रसार को उजागर करने वाले इतिहासकारों की श्रेणी में ये अग्रणीय माने जाते हैं। यानी दक्षिण पूर्वी एशिया के इतिहास को अगर किसी ने सबसे ज़्यादा प्रभावित यानी जिसने सबसे ज़्यादा लिखा है तो वो r. c. mazumdar है। अब इनको देखते हैं कि इनका जन्म आखिर कहाँ हुआ था। चार दिसंबर अठारह सौ अट्ठासी को खंड खंडरपारा जो है जिला जो है फरीदपुर में हुआ था इनका जन्म। और इनका बचपन काफ़ी अभाव में बीता था। आरंभिक शिक्षा प्राप्त करने के पश्चात वे कॉलेज की शिक्षा प्राप्त करने के लिए निकल गए। उसके बाद इन्होंने कलकत्ता कलकत्ता से वहाँ से इन्होंने शिक्षा अपना आरंभ आरंभिक शिक्षा प्राप्त करने के पास अपनी कॉलेज की शिक्षा प्राप्त की। उसके बाद इन्होंने रिपन कॉलेज से 1907 ईस्वी में इंटरमीडिएट की परीक्षा पास की और उसके बाद 1909 में इन्होंने बीए की परीक्षा को पास किया। प्रेसिडेंसी कॉलेज जो कलकत्ता में है था उस समय उससे उन्होंने पास किया था। 1911 में एमए इतिहास से इन्होंने किया। उसके बाद वे पीएचडी के लिए अपने शोध प्रबंध जो है इनका corporate life of life in ancient India, corporate life in ancient India पर इनका पीएचडी हुआ है। तो इसको याद रखिएगा, ये बड़ा सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण, इतने सारी बातों में एक ही चीज़ महत्वपूर्ण का था तो वो है इनकी पीएचडी जो हुई है उसको। तो ये याद आप रखेंगे कि आखिर इनकी पीएचडी किसमें हुई, corporate life in ancient India. तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। जिसके बाद 1921 में वो ढाका विश्वविद्यालय के प्रोफेसर पद पर नियुक्त हुए थे। 1942 में सेवानिवृत्त हुए और 1980 में इनकी मृत्यु हो गई। ये इनकी सामान्य जीवनी थी। इसमें मेनली आपको यही याद रखना है कि इन्होंने जो पीएचडी किया इतिहास में तो ये इनका था corporate life in ancient India, यही इनका शोध पत्र था, इसी में इन्होंने पीएचडी किया। तो उसके बाद इसके बारे में हम लोग देखते हैं कि इनके द्वारा जो लिखी गई महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं वो कौन-कौन सी हैं। तो इनका सबसे पहला तो बुक यही है corporate life in ancient India. उसके बाद outline of ancient Indian history and civilization, outline of ancient Indian history and civilization, ये इनकी दूसरी पुस्तक है। उसके बाद ancient Indian colonies in the forest, ये इनकी तीसरी पुस्तक है, ancient Indian colonies in the forest. A history of Bengal, ये इनकी चौथी पुस्तक है। History of the freedom movement, ये इनकी पांचवी, और history and culture of Indian people, ये इसकी छठी किताब है। इनकी कई किताबें हैं, बट हम लोगों को जो इसमें मेनली याद रखने वाली बातें हैं, ये जो कि लगातार पूछा गया है या पूछा जाता है, वो है पहला किताब इसमें ये याद रखिएगा आप, corporate life in ancient India. उसके बाद outline of ancient Indian history and civilization, ये दूसरी पुस्तक है इनकी, और history ऑफ फ्रीडम मूवमेंट ये, और एक history and culture of Indian people. और एक और पुस्तक जो इनकी है उसको भी आप ध्यान में रखिएगा, the sepoy mutiny and revolt of 1857, अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट जो भारत में हुआ है उस पर ये पुस्तक लिखी गई है। तो ये तीन पुस्तकें इनकी सबसे महत्वपूर्ण है, इसको याद रखना होगा आपको। तो देख लेते हैं कि कुछ पुस्तकों में हम लोग देखें, सभी पुस्तकों में नहीं, आखिर कौन-कौन सी पुस्तकों में इन्होंने क्या-क्या बातें कही है या उसके बारे में उन्होंने चर्चा किया है, उसको हम लोग एक बार देख लें। Corporate life in ancient India जो है ये 1918 में इनके द्वारा लिखा गया पुस्तक है। 1918 में इसको इन्होंने लिखा और इस पुस्तक में इन्होंने क्या कहा है उसको देखिए। और इसी से इन्होंने आपको बताया भी कि इनका पीएचडी भी हुआ था, corporate life of ancient India. तो इसको याद रखिए, corporate life of ancient India पर इनका पीएचडी हुआ। तो इसमें आखिर इन्होंने क्या बताया है, मजुमदार ने corporate life in ancient India नाम करके अपना शोध जो कि पीएचडी करते वक्त जमा करना पड़ता है, शोध जो किए थे इन्होंने इसी पे किया था। इसमें पाली बौद्ध ग्रंथों में वर्णित संघों और श्रेणियों का विवेचनात्मक वर्णन किया गया है, यानी इसमें विवेचनाएं की गई है उसके बारे में। जो बौद्ध संघ और श्रेणी जो है उसमें प्राचीन भारत में आप देखिएगा बौद्ध धर्म जब उभर के आया था तो उस समय जो संघ में लोग रहते थे तो उसके बारे में इन्होंने इसमें बताया। r. c. mazumdar की दूसरी एक पुस्तक है एंशिएंट इंडिया जो है, उसमें इन्होंने प्रारंभिक भारत के विस्तृत इतिहास को लिखने का कार्य किया है। यह साम्राज्यवादी इतिहासकार V A Smith, Vincent Arthur Smith, इसकी पुस्तक का नाम था अर्ली history ऑफ इंडिया। आप ये याद रखिए कि वी ए स्मिथ की पहली पुस्तक जो है अर्ली history ऑफ इंडिया, इसी में भारत, प्राचीन भारत का व्यवस्थित रूप से इतिहास को लिखने का कार्य किया गया था। पहली बार किसी ने लिखा तो वी ए स्मिथ ने लिखा, उसके बाद भारतीयों ने इस पे लिखना आरंभ किया। इसका जवाब इन्होंने किसमें दिया था, एंशिएंट इंडिया नामक इनकी जो पुस्तक थी उसमें इन्होंने उसका जवाब दिया था। यानी उसने जो खामियां भारत के बारे में बताई थी उसका इन्होंने विरोध किया था, यानी उसका प्रत्युत्तर इन्होंने देने का काम किया था। मजुमदार ने 11 खंडों में प्रकाशित अपनी पुस्तक history and culture of the Indian people, ये इनकी पुस्तक का नाम है history and culture of the Indian people, 11 खंड में इन्होंने प्रकाशित किया, जिसमें इन्होंने भारतीय इतिहास को 3 खंडों में विभाजित किया है, जिसमें इन्होंने प्राचीन काल को 1000 ईस्वी तक माना है, शुरू से 1000 ईस्वी तक, मध्यकाल को 1000 से 1818 ईस्वी तक और आधुनिक काल को 18 से आगे, 1818 से आगे, यानी 1818 से आगे का काल जो है आधुनिक काल के नाम से जाना जाता है। पहला तो एंशिएंट इंडिया इन्होंने इसमें किस कितना माना है, तो 1000 ईस्वी आरंभ से, शुरुआत से 1000 ईस्वी तक के काल को एंशिएंट इंडिया इन्होंने माना। दूसरा इनका जो था मिडावल इंडिया इन्होंने जो माना है वो इन्होंने अठारह सौ अठारह ईस्वी तक के काल को, यानी एक हज़ार से अठारह सौ अठारह तक का काल जो है वो मिडावल इंडिया के रूप में इन्होंने बताया। और मॉडर्न इंडिया के रूप में इन्होंने बताया अठारह सौ अठारह के बाद का जो भी कालखंड है वो मॉडर्न इंडिया। तो ये किसमें, तो इन्होंने ये अपनी पुस्तक जो है history and culture of the Indian people, इनके पुस्तक का नाम है, उसी में इन्होंने इसको बताया था, ये कालखंड बताया है। उसके बाद इनकी एक और जो महत्वपूर्ण सबसे ज़्यादा इनकी चर्चित पुस्तक में से एक है और इसी ने इनको ख्याति प्रदान किया है ये भारतीय इतिहासकारों में। तो इसमें आप देखिएगा the sepoy mutiny and the revolution of eighteen fifty, यानी the sepoy mutiny and the revolt of eighteen fifty seven, ये इनकी सबसे महत्वपूर्ण और चर्चित पुस्तक रही है। इसमें मजुमदार ने, r. c. mazumdar जो है, इन्होंने अपने व्यक्त जो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति भारत में देखिए आप की हुई थी, उसके बारे में कई एक इतिहासकार जो हैं उन्होंने अपने अपने ढंग से इसको, जैसे वी डी सावरकर ने इसको प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, तो कुछ ने, सभी इतिहासकारों ने अपने अपने ढंग से इसकी चर्चा है यानी इसके बारे में बताया। तो r. c. mazumdar ने भी अपने इसमें मत दिए हैं। तो वो आखिर क्या है, तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह ना तो प्रथम विद्रोह था और न ही राष्ट्रीय और न ही स्वतंत्रता संग्राम था। ये इनका कहना था कि देखिए जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ है वो ना तो पहला विद्रोह था और ना ही यह स्वतंत्रता संग्राम था और ना ही राष्ट्रीय आंदोलन था। ये, ये एक विद्रोह के रूप में इन्होंने माना है और न कि इसको पहला स्वतंत्रता संग्राम के रूप में माना, ना ही राष्ट्रीय मान, राष्ट्रीय लेवल पर भी इन्होंने इसे मानने से अस्वीकार कर दिया और इन्होंने स्वतंत्रता संग्राम भी इसको नहीं माना था और ना ही प्रथम, जो कि कुछ इतिहासकार बोलेंगे ये फर्स्ट भारत का मतलब स्वतंत्रता संग्राम के लिए किया गया आंदोलन था, तो वो इन्होंने विद्रोह था तो उसे इन्होंने अस्वीकृत कर दिया। तो इसको ध्यान में आप रखिएगा, जो कि इनकी पुस्तक है the sepoy mutiny, mutiny and the revolt of 1857 में उनका मानना था कि सभी लोग अपने अपने निजी स्वार्थों की पूर्ति के लिए इस विद्रोह में शामिल हुए थे, परंतु मजुमदार ने इसे भारत में ब्रिटिश साम्राज्य को प्रथम महान चुनौती के रूप में स्वीकार किया। उनका मानना था कि देखिए जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था, कुछ कुछ इतिहासकार बोलते हैं कि यह प्रथम भारत का स्वतंत्रता संग्राम था, इसने अंग्रेज़ों के विरुद्ध जो लड़ा गया था इसमें सभी संगठित होकर राष्ट्रीयता की भावना से ओतप्रोत होकर लोग लड़े थे। तो ये इस सभी चीज़ों को मानने से ही इनकार कर देते हैं और ये कहते हैं कि भाई देखिए ये ना तो स्वतंत्रता संग्राम था, ना ही प्रथम था और ना ही ये राष्ट्रीय था, तो था आखिर क्या। तो इनका मानना है कि देखिए ये जो विद्रोह हुआ था ये विद्रोह तो था, लेकिन ये सभी लोग जो इसमें लड़े थे वो अपने मतलब एक तरह से बोलिए तो अपने स्वार्थ को पूरा करने के लिए लड़े थे और उनका मानना था कि ये अपने स्वार्थ को पूरा करने के लिए ही इस विद्रोह में एक दूसरे का साथ दे रहे थे कि ताकि उनका स्वार्थ पूरा हो सके, इसीलिए लड़े थे। तो एक कारण भी आप देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का, तो उसमें देखिएगा कि सबका कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अपना निजी स्वार्थ भी होता है जिसके कारण इस विद्रोह में सभी आते हैं भारतीय नेता लोग। तो इनका कहीं ना कहीं ये भी निष्कर्ष जो था वे आज तक तर्कगत माना जाता है, यानी तर्कसंगत ही माना गया है। तो इसीलिए मजुमदार की उस पुस्तक को आप याद रखिएगा, the sepoy mutiny and revolt of 1857, जो उनकी पुस्तक है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा किसकी पुस्तक है और उसमें क्या चर्चा है। उसके बाद देखिए मजुमदार ने अपनी पुस्तक history of freedom movement in India, history of freedom movement in India में इन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन की राजनीतिक व्याख्या किया है। मजुमदार के अनुसार गांधी जी, सुभाष चंद्र बोस और मोहम्मद अली जिन्ना ने स्वतंत्रता संग्राम तथा भारत की राजनीति को विशेष रूप से प्रभावित किया। तो उनका मानना था कि देखिए गांधी जी जो है, सुभाष चंद्र बोस जो है और उसके बाद अली जिन्ना जो है, मोहम्मद अली जिन्ना, इन्होंने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के साथ साथ भारतीय राजनीति को भी काफ़ी प्रभावित किया। तो इस इसकी चर्चा उन्होंने history of the freedom movement in India में किया है। उसके बाद इन्होंने इनके द्वारा, मजुमदार के द्वारा के के दत्ता, काली किंकर दत्त इनका पूरा नाम है, के के दत्ता और एच सी राय चौधरी के साथ इन्होंने an advance history of India नामक पुस्तक लिखा था। तो इसको याद रख सकते हैं या नहीं भी रहेगा तो चलेगा। देखिए दो तीन किताबें आपको याद होनी ही चाहिए जो हमने बताया अभी आपको, और वो अगर याद आपको है तो उसके बाद आप सारी बातें समझ जाइएगा और उसमें क्या चर्चा है वो आप देखिएगा एक बार, तो उसके नाम से ही पता चल जाता है कि किस कालखंड के बारे में उसमें बातें चर्चित है, तो वो आपको समझ में आ जाएगा। चलिए अब देखिए जो इनका मेन फैक्टर होता है कि आखिर ये इतिहासकार कोई मॉडर्न युग का इतिहासकार है तो या आधुनिक काल के इतिहासकार हैं, तो आखिर वो इतिहासकार थे तो उनका लेखन शैली जो था वो कैसा था, यानी उन्होंने जो लिखा है भारतीय इतिहास को, उनके इतिहास लेखन के बारे में क्या विचार थे वो समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो उसको हम लोग देखते हैं। मजुमदार के हेरोस मेमोरियल व्याख्यान, मतलब हेरोस मेमोरियल में इन्होंने एक बार भाषण दिया था, व्याख्यान उसको बोलते हैं। उन्होंने इतिहास लेखन के बारे में अपने विचार को प्रस्तुत किया था वहाँ पे हेरोस मेमोरियल में। उन्होंने इतिहास के संबंध में कहा था कि इतिहास का संबंध सत्य के प्रति आंतरिक जिज्ञासा से है। सत्य के प्रति आंतरिक जिज्ञासा यानी सत्य बात ही लिखा जाए इतिहासकार के द्वारा तो वही सही ये मानते हैं। यह इतिहास के अध्ययन का मौलिक आधार है।
इतिहास की यह धारणा आधुनिक इतिहास लेखन के दो महान दार्शनिक नेबुर और रांके, जो अब देखिए नेबुर और रांके ये दो इतिहासकार मतलब इतिहास के बहुत बड़े दार्शनिक, महान दार्शनिक हैं, इनके जो अवधारणा है उससे कहीं ना कहीं प्रभावित लगती है। जो इनकी कि ये जो बोलते हैं कि सत्य के प्रति, मतलब इनका मानना था कि भाई आप जब भी इतिहास को लिखिए तो आप सत्य लिखिए जिससे कि आपकी आंतरिक जिज्ञासा उसके प्रति मतलब बढ़े। तो ये जो अवधारणा है सबसे पहले नेबुर और रांके ने दिया था, इससे कहीं ना कहीं प्रभावित था। मजूमदार इतिहास की दार्शनिक व्याख्या करते हुए कहते हैं कि सत्य केवल सत्य है, पूर्ण सत्य ही लोह कवच होना चाहिए। यानी उनका मानना है कि भाई देखिए कोई भी चीज़ अगर सही है तो वो फिर सही है और वही लोह कवच के रूप में, यानी उसे अभेद्य कवच भी बोल सकते हैं आप, जिसको भेदा ना जा सके ऐसा कवच होना चाहिए। इसी आधार पर उन्होंने विभिन्न योजनाओं तथा प्रतिमानों का विन्यास निर्मित किया। <clears throat> मतलब इसी आधार पर विभिन्न योजनाओं और प्रतिमानों का विन्यास निर्मित किया जाना चाहिए। यानी सत्य के आधार पर ही आगे की योजनाएँ बनानी चाहिए और उसी के आधार पर आने वाले समय के लिए कुछ बेहतर कार्य किए जाने चाहिए, ये इनका मानना था। मजूमदार का मानना था कि इतिहासकार को एक न्यायाधीश के रूप में होना चाहिए। यही देखिए न्यायाधीश वाली कल्पना आप देखेंगे प्राचीन भारत के एक इतिहासकार है कल्हण, उनका भी है कि इतिहासकार को एक न्यायाधीश के रूप में होना चाहिए और जब भी वो किसी भी घटना को लिखे तो उसको ये पता होना चाहिए कि वो सही है या गलत है, उसका जांच वो करे। तो वही चीज़ ये भी बोलते हैं, r. c. mazumdar का भी मानना है कि इतिहासकार को एक न्यायाधीश के रूप में होना चाहिए, उसके बाद उसको लगे कि हाँ ये बातें सही है तब उसे वो लिखे। उसके बाद वो बोलते हैं उसे राष्ट्रीय चरित्र के किसी दोष को छिपाना भी नहीं चाहिए। यानी मान लीजिए कि कोई खामी है किसी भी चीज़ में तो उसको छुपाना नहीं चाहिए, ये इनका मानना था। इसके बाद उनका विचार यह भी है कि सत्यान्वेषण के आधार पर ही किसी इतिहास का निर्माण होना चाहिए, यानी सत्य के आधार पर ही, यानी उसका अच्छे से जांच पड़ताल हो तभी किसी इतिहास को लिखा जाना चाहिए। तो ये देखिए इतिहास के प्रति इनके जो वक्तव्य है, यानी जो इनके विचार है वो काफ़ी उत्कृष्ट हैं और काफ़ी यूनिक टाइप के लगते हैं, मैंने सर्वमान्य भी है कि आप जब अगर इतिहास को लिख रहे हैं तो उसमें आप पूर्वाग्रह से ग्रसित होकर ना लिखकर उसे जो सही है उसको लिख दीजिए और उसको ऐसा लिखिए ताकि वो एक लोह कवच के रूप में उसको मतलब भेदा ना जा सके, बाद में भी उस पर रिसर्च हो तो उसको झुठलाया ना जा सके, मतलब वो आपने जो लिखा है वो सही है, ये एकदम तथ्यगत होना चाहिए, ये उनका मानना था। अब देखते हैं हम लोग आखिर वो इतिहासकार जो हैं r. c. mazumdar वो कैसे हैं, आखिर उनकी इतिहास लेखन में जो चीज़ें हैं वो आखिर कैसी है, वो चीज़ अब समझते हैं। राष्ट्रवादी इतिहासकार के रूप में r. c. mazumdar ने के पी जायसवाल की अतिवादिता का अनुसरण नहीं किया और न ही स्मिथ के राष्ट्रवादी राष्ट्र विरोधी तर्कों का को स्वीकार किया। वे सम्यक राष्ट्रवादी इतिहासकार हैं। उनकी गरिमा से प्रभावित होकर ही उन्हें ऑल इंडियन history कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। देखिए, आपको हमने बताया कि राष्ट्र, कुछ इतिहासकार हमने पढ़ाया कि राष्ट्रवादी थे तो के पी जायसवाल थे। तो उन्होंने जैसे के पी जायसवाल के बारे में थोड़ा बता देते हैं यहाँ पे कि उन्होंने बताया था कि भाई देखिए हमारे, आप जो कहते हैं अंग्रेज़ लोग भारत को पे ये लांछन लगाए, जैसे भी स्मिथ बोलता है कि भाई देखिए ये तो भारत जो है वो तो नटों का देश है, यहाँ पे कोई अच्छी शिक्षा उक्षा की व्यवस्था तो थी नहीं, हम आए तो यहाँ पे समृद्ध हुआ ये देश। तो ये वो हर हमेशा मतलब ब्रिटिश शासन को ही उच्च बताने का कार्य करता है। तो उसी तरह के पी जायसवाल बोलते हैं कि देखिए भाई आप जो बोल रहे हैं कि भारत एकदम नटों का देश, ऐसा नहीं है। सबसे पहले विश्व में गणतंत्र यानी लोकतंत्र वाली शासन व्यवस्था भारत ने ही दिया है वैशाली में। उन्होंने बताया कि हमारा प्राचीन काल जो प्राचीन भारत का इतिहास जो है वो काफ़ी मतलब उन्होंने उसको बहुत अच्छे ढंग से प्रस्तुत किया। उसके बाद उन्होंने गुप्त काल को स्वर्ण काल के रूप में प्रस्तुत किया। वैदिक आर्यों के बारे में उन्होंने जो उनकी अवधारणाएं थी वो सारी बातें उन्होंने रखी। तो ये देखिए कहीं ना कहीं उन्होंने के पी जायसवाल की एक कमी यही थी कि उन्होंने इतनी अतिवादिता के आधार पर भारतीय इतिहास को लिखा कि उन्होंने सारी भारतीय इतिहास की सबसे जितनी भी प्राचीन बातें थी, प्राचीन भारत की जितनी भी चीज़ें थी उसे उन्होंने हर जगह सही दिखाने का कार्य किया। लेकिन वहीं r. c. mazumdar में ये चीज़ नहीं था। वो अगर किसी भी बात को लिख रहे थे या बता रहे थे तो उसमें उन्होंने यह भी बताया कि देखिए भाई यहाँ अगर कहीं गलत है, उन्होंने अठारह सौ सत्तावन, इन्होंने r. c. mazumdar ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को ना तो इन्होंने प्रथम माना, ना ही उन्होंने बताया कि देखिए भाई ये ना तो प्रथम था, ना ही ये स्वतंत्रता आंदोलन था और ना ही ये राष्ट्रीय था। इसमें सभी के हित अपने अपने थे और उसी हित की, अपने स्वार्थों की पूर्ति के लिए सब लोग लड़े थे। तो इन्होंने एक अलग ढंग से इसको लिखने का कार्य किया। तो मतलब इनके लेखन में था कि इन्होंने जो भी लिखा जो सही है, सत्य है और जिसको मतलब बाद में झुठलाया ना जा सके, ऐसा उन्होंने लिखने का कार्य किया। इसीलिए इनको अब देखिए Asiatic Society of Bengal, Asiatic Society of Bombay, Royal Asiatic Society of Great Britain and Ireland जो है, देखिए एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल सत्रह सौ चौरासी में स्थापित हुआ। फिर आप देखिएगा अठारह सौ चार ईस्वी में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ ग्रेट ये बम्बे स्थापित हुआ। और फिर आप देखेंगे अठारह सौ तेईस में, आप देख लीजिएगा तेईस में, हाँ तेईस में ये स्थापित होता है, तेईस या चौबीस, अब ध्यान रखिए तेईस ही है। तो तेईस में देखिएगा आप कि Royal Asiatic Society of Great Britain जो है स्थापित हुआ था। इन तीनों ने इनकी योग्यता से प्रभावित होकर मानद मानद सदस्यता, मतलब इन तीनों ही जो संस्थाएं हैं इनमें इनको सदस्यता प्रदान किया गया था, इनकी प्रतिभा से प्रभावित होकर। अब अब देखते हैं कि डॉक्टर मजुमदार एक ऐसे विद्वान थे जो किसी किसी पहलू व किसी समस्या पर आधिकारिक रूप से लिखा लिख सकते, मतलब वो किसी भी समस्या या पहलू पर आधिकारिक रूप से लिख सकते हैं। उनकी शैली उन उनके विषय से मेल खाती थी, यानी उनका जो लेखन शैली है वो जो जिस चीज़ को लिख रहे थे उन उस लेखन विषय से उनका मेल खाता था, चाहे वह अभिरुचि ही अभिरुचि पैदा न करती हो। उनके इतिहास लेखन हमारे विचारों को उकसाता है, यानी कि हम जो सोचते हैं उनके जो इतिहास लेखन की विचारधारा है उससे हम सोचने के नए नए आयाम को समझ पाते हैं, यानी इतिहास के बारे में अलग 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 डायमेंशन से उसके बारे में सोच सकते हैं, ऐसा उनका इतिहास लेखन का ये था। लेकिन उनके द्वारा जो इतिहास लेखन के पीछे जो कार्य किया गया वो आनंदित नहीं करता, यानी आपको सुख प्रदान नहीं करेगा, बल्कि उसमें कहीं ना कहीं आपको सच्चा, देखिए सच्चाई से हर कोई मतलब सामना तो कर नहीं पाता है, और तो यही चीज़ उनके इतिहास लेखन का भी है। कुछ विद्वानों का मानना है कि जब पाठक उनकी समस्याओं को पढ़ता है तो वह बोझ से दबा महसूस करता है, लेकिन उन्होंने तथ्यों को जो प्रस्तुत किया है वह बड़े बेबाकी ढंग से किया है, यानी जो हकीकत है यानी सत्य जो है उसे उन्होंने बेबाकी ढंग से उसको लिखने का कार्य किया। पढ़ते वक्त पाठक ऐसा महसूस करता है कि वह किसी टूर पर गया जिसमें उसे गाइड जो बताता है वही वह पर्यटक स्वीकार करता है कि हाँ आप जो बता रहे हैं वही सही है। उनके इतिहास लेखन को जब उनके यानी उनके द्वारा जो भी लिखित बातें हैं उसको जब भी आप पढ़िएगा तो उसमें आप डायमेंशन अलग अलग डायमेंशन से सोचने पर मजबूर तो होते हैं, लेकिन आप सोच नहीं पाते कि आखिर इसके बाद क्या हुआ होगा। यानी वो जो बताते चले जाते हैं अपने लेखन के द्वारा तो उससे यही लगता है कि भाई वो जो बता रहे हैं वही सही है। मजूमदार ने इतिहास लेखन में इतिहास को इतिहास के रूप में रहने दिया। उन्होंने रोचक जैसा कोई चीज़, मतलब उन्होंने कहानी किससे उसमें नहीं डालकर उसे तथ्य के आधार पर ही उन्होंने लिखा और जो इतिहास है उसे सही रूप से उन्होंने उसमें कोई रोमांच नहीं डालने का कार्य किया था। भारतीय इतिहास का शायद ही कोई ऐसा पक्ष होगा जिन पर इनकी लेखनी नहीं चली हो, यानी इन्होंने ancient India, modern India, medieval India सभी काल पर इन्होंने अपने इतिहास मतलब लिखने का कार्य किया, यानी भारत के इतिहास को लिखने का, मतलब कोई भी भारत की ऐसी समय अवधि नहीं रही जिस पे इन्होंने नहीं लिखा हो। मजुमदार साहब का मानना था कि एक इतिहासकार घटनाओं को जैसा है वैसे ही लिखना चाहिए, मतलब एक इतिहासकार को जैसी घटनाएँ घटित हुई है वैसे ही लिखने की आवश्यकता है, ये मजुमदार मानते थे। इसीलिए निष्कर्ष के रूप में आप देख सकते हैं, निष्कर्ष में आप ये कह सकते हैं, अतः इस प्रकार मजुमदार की रचना तथा उनकी इतिहास लेखन की विधि के कारण एक विशिष्ट स्थान उनको मिला। उन्होंने अपनी रचनाओं द्वारा इतिहास को एक नई दिशा प्रदान करने का कार्य किया। यानी देखिए, ये भी एक राष्ट्रवादी इतिहासकार थे, लेकिन इन्होंने अतिवादिता का प्रयोग नहीं किया, यानी इन्होंने सत्य के आधार पर ही इतिहास को लिखा। इन्होंने अगर भारतीय समाज में कोई गलतियां थी, यानी जो कुछ बुराइयां थी तो उसे भी स्वीकार किया, और अच्छाइयाँ थी तो उसका भी इन्होंने, उसकी भी चर्चा इन्होंने की। तो यानी इनके इतिहास लेखन की एक सबसे विशिष्टता यही थी कि इन्होंने जो भी चीज़ें हुई, यानी जो भी घटनाएं घटित हुई, उसे सही के आधार पर लिखने का कार्य किया, उसे तोड़ मरोड़ कर ना लिखकर उसे जैसी जो इतिहास में जैसी घटनाएं घटित हुई उसे वैसे ही लिखने का कार्य किया। इसीलिए इनको इतिहास, भारतीय इतिहास में एक महत्वपूर्ण स्थान यानी एक महत्वपूर्ण ख्याति इनको प्राप्त है। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।